क्रिकेट की दुनिया में 20 सेकेंड का है ड्रामा बंगलादेश में चल रहे घरेलू बंग बंधू T20 टुर्नामेंट का है जहाँ एक कैच पकड़ने के लिए दो खिलाडी एक दूसरे के पास पहुंच जाते हैं और फिर क्या होता है एक बार फिर से देखिए वीडियो में दिख रहा है कि वेकेट कीपर मुश्फिकुर रहीम ने कैच तो पकड़ लिया लेकिन गुस्से में आउट आफ कंट्रोल हो गए दरसल कैच पकड़ने के चक्कर में मुश्फिकुर और नसुम एहमद टकराते टकराते बच गए हलांकि मुश्फिकुर ने कैच लपक लिया और इसके तुरंत बाद नसुम एहमद को मानने के लिए हाथ तक उठा लिया लेकिन जैसे ही मुश्फिकुर को अपनी गल्ती का इस गटना का वीडियो सोचल मेडिया पर खूब वाइरल हो रहा है। वीडियो में साप साप दिख रहा है कि बंग बंधू T20 डोनामेंट में बैक्सी मैको ढाका के कप्तान मुशिफकुर रहीम इस कदर आपाखो बैठे कि उनके साथी खिलाडी नसुम एहमद को थपड़ मारने की कोशिश की लिकिन जल्दी समभल गये। इस क्रिकेट टीम अक्सर विवादों में रहती है और अगर बात मुशिकुर रहीम की करें तो ये साप कई बार ग्राउंड पर अजीबो गरीब हरकत करते करते कैमरे में कैद हो जाते हैं। कभी मैदान पर नागिन डांस करना तो कभी जश्न मनाते हुए उल्टे सीधे हरकत करना इनके लिए आम बात है। अरे मुश्पिकुर भाई क्रिकेट को जेंटलमें गेम कहते हैं। कम से कम अपनी नहीं तो क्रिकेट के इज़्द करिए टीम लोकल वोकल। हमारी वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट्स बाक्स में जरूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और सेर जरूर करें। अगर बताएं।